नमस्कार, UPSC current affairs programme में आपका स्वागत है। मेरा नाम है मंगेश कुमार और हम बात करेंगे Nevada जीवाश्म स्थल के बारे में, जिसको कहा जा रहा है कि ये प्राचीन प्रसूति वार्ड हो सकता है। वैज्ञानिकों ने अमेरिका के Nevada जीवाश्म स्थल के बारे में नए तथ्यों का खुलासा किया है। वैज्ञानिकों का कहना है कि दर्जनों विशालकाय समुद्री सरीसृपों के लिए एक कब्रिस्तान के रूप में स्थापित Nevada जीवाश्म स्थल एक प्राचीन प्रसूति वार्ड हो सकता है। यह साइट विशाल सरीसृपों जैसे ichthyosaur के जीवाश्मों के लिए प्रसिद्ध है। आपको बता दें कि ichthyosaur, जो कि एक शिकारी जीव था, प्राचीन काल में समुद्र में बहुतायत में पाए जाते थे और ये एक बस के आकार तक बढ़ सकते थे। दरअसल 1950 के दशक में Nevada में ichthyosaur की हड्डियों की खुदाई की गई थी, इसलिए कई जीवाश्म विज्ञानियों ने यह जांच भी की है कि ये सभी जीव एक साथ कैसे मर सकते हैं। अब शोधकर्ताओं ने एक अलग सिद्धांत प्रस्तुत किया है और इसे प्राचीन प्रसूति वार्ड बताया है। वैज्ञानिकों का कहना है कि इस स्थान पर विशाल ichthyosaur अपने बच्चे को जन्म देने आते थे। आपको बता दें कि शोधकर्ताओं ने Nevada जीवाश्म स्थल से बड़े पैमाने पर वयस्क जीवाश्मों के बीच कुछ छोटी हड्डियों को देखा और पाया कि ये जीवाश्म उन माताओं और उनकी संतानों के हैं जो वर्षों पहले यहाँ मर गए थे। इसके अलावा ये जीव सुरक्षा के लिए भी समूहों में साइट पर गए होंगे। दरअसल इस क्षेत्र के चारों ओर बिखरे हुए कम से कम सैंतीस ichthyosaur के जीवाश्मों की पहचान की गई है, जो लगभग 230 मिलियन वर्ष पुराने हैं। जीवाश्म साक्ष्य के आधार पर वे पहली बार लगभग 250 मिलियन वर्ष पहले दिखाई दिए और मेसोजोइक युग के अधिकांश समय में ichthyosaur पाए जाते थे। विशाल समुद्री सरीसृप की यह प्रजाति लगभग 90 मिलियन वर्ष पहले तक जीवित रही और उसके बाद ये विलुप्त हो गई।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।